नमस्का इन खबर में आपका स्वागत है 2019 के लोग सबाद चुनाओ के दवरान कांग्रेश नेता राहूल गांधी द्वारा करनाटक के कुलार में दिये गए बयान पर उन्हें दो साल की कल सूरत की कोर्ट ने सजा सुना दी जैसे ही ये एलान हुआ वैसे ही हड़कंप मच गया कांग्रेश ने अलग बैठक बुला करके अपनी रणनिती बनानी शुरू की कैसे फ्रंट फूट पर आ करके इस मुद्दे पर खेलेगी राश्पती को ग्यापन देगी देश भर में धरना प्रतर्शन करेगी और हाँ हंगामा कांग्रेश की मीटिंग सबसे बड़ा सवाल ये है कि राहुल गांधी कितने दिन अप चुनाव नहीं लड़ पाएंगे तो आपको बता दें कि जो मौझूदा संसद यानि लोकसभा का कारिकाल है वो दो अजार 24 तक है मई तक तो इस लगभग एक साल के दूसरा सवाल क्या राहुल गांधी अपील में जाते हैं और सेशन कोट से बरी हो जाते हैं उस केस में क्या होगा या जो कन्विक्षन हुआ है उस पे इस्टे लगता है उस केस में क्या होगा या स्पीकर ने जो नोटिफिकेशन जारी किया है वो कैसे रुख सकता है तो द कि 3 मैने तक आपके सदस्ता बनी रहेगी वो रद हो गया था इसका मतलब ये साफ है कि जैसे ही फैसला आता है वैसे ही आपके सदस्ता चलि जाती है नोटिफिकेशन स्पीकर के द्वारा जारी करना एक उपचारिकता है वो भी उपचारिकता पूरी कर ली गई है दूसरा सवाब क्या हाई कोड या सुप्रिम कोड उस पे इशटे लगा सकती है तो इस सवाल का जवाब दिया है बरिष्ट वकील है सिधार दूतरा कि कैसे बाद में लोग प्रिहरे के मामले में फैसला आया वो क्या कहता है इस सवाल का जवाब सुनिए उन्ही के जुबार देखिए अगर गांदी साब 2024 का चुनाव लड़ना चाहेंगे तो उनको जल्दी अपील दाखिल करने का समय है उनके पास अपील दाखिल करने के बाद उनको stay of conviction जो उन पे judgment आई है सजा की उस पे stay लेनी पड़ेगी यह नहीं के सरफ बेल मिले पर conviction पर stay मागनी पड़ेगी और अगर उनको मिल जाती है तो फिर वो चुनाव लड़ सके होगी लेकिन इस सदस्ता का क्या होगा जो अगर conviction पर stay हो जाता है तो क्या करने के लिए उस पर रोक लग सकती है तो यह एक एरिया है जिसमें लोग प्रहारी में एक नया नई opening सी उनको मिल गई है कि वह जड़मिंट फिर एफेक्ट पर वह जो सजा अगर stay हो गई तो फिर उनकी disqualification effect नहीं लेगी तो यह जो चीज है इस चीज का फाइदा वो उठाना चाहेंगे लेकिन एक बार यह notification हो गई इनको फिर मेरे हिसाब से जाना पड़ेगा तो speaker के पास कहने के लिए कि देखिए सब अब मेरी stay हो गई यह वापस किया जाए लेकिन अगर तब तक election announce होड़ा था तो बात अलग है पर वो जा सकते हैं और अगर वहां नहीं तो फिर वो court जा सकते हैं कि जो मेरी notification आई उस पर रोक लगाई जाए इसके लिए कोई time frame है क्या कि कब तक जा सकते हैं क्या कुछ 30 दिन 90 दिन कुछ ऐसा है अपील against a quarter medistate की court से हो तो उसमें 30 दिन का समय मिलता है उनके पास 30 दिन का समय नहीं सेशन जोड़ कोड जाने के लिए कितने दिन के लिए अगर मालिजिए सजा चली गई तो दो साल की सजा है उसके बाद कितने दिन तक नहीं लड़ सकते हैं अगर उनकी सजा कानून में यह लिखा है कि अगर दो साल की सजा है तो जब सजा पूरी होती है अगर stay of conviction नहीं मिलता तो उसके बाद 6 साल और यह disqualification चलती है लेकिन अभी ना सजा शुरू ही है बेलेबल उफेंस है बेल उनका हक है तो इसलिए वो अपलाई नहीं करेगी दूसरी चीज़ अभी अपील है अपील के बाद हाई कोड में रिविजिन है रिविजिन के बाद सुप्रीम कोड में सल पी है तो अभी इनके पास कई स्टेप्स हैं मतलब यह स अधस्ता खतम होने के बाद लोगसभाद सच्वाले से यह चाहें तो इस्टे लेने के बाद फिर यह लोगसभाद द्रस से अपना वापस ले सकते हैं और यह और यह दोजार चौबीस का एलेक्शन लर सकेंगे अगर इनको स्टेम कफ कंविक्शन मिल गया मिल जा तो आपन के था दो सिठा हराये जाते हैं उसको कंविक्शन बोते हैं दो सिद्धी हो गए फिर क्वांटम पनिशमेंट टैप होता है तो उस कंविक्शन को रोपना होगा और फिर हाई को कहना होगा कि स्पीकर का जो नोटिफिकेशन है वो भी रद किया जाता है या उस फैसले के आल राहूल गांदी के पास अभी विकल्फ है कि वो सेशन कौर्ट में जा सकते हैं। देखते रहिए इन खबर थैंक यू